हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 21 अगस्त 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सोमनाथ टेम्पल के बारे में। देखिए, सोमनाथ टेम्पल के एग्जीबिशन सेंटर को जो इनॉग्रेट किया गया हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब द्वारा, तो सोमनाथ टेम्पल के बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ेंगे। इससे पहले कुछ चीज़ें जो, अ, प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा बोली गई उनके बारे में बात करेंगे। इन्होंने पहली बात जो मेंशन किया गया कि, अ, जो टेरर का रेन होता है या एक तरीके से ईरा होता है, या जो टेररिज्म के थ्रू जो पावर कैप्चर की, की जाती है वो कभी भी परमानेंट नहीं हो सकती, वो टेम्परेरी होती है। और सोमनाथ टेम्पल एक बेस्ट एग्जाम्पल है। और ये एज्योरेंस का सोमनाथ टेम्पल वो टेम्पल कंसिडरेशन किया जाता है जिनके, जिसके ऊपर कई बार अटैक किया गया, कई बार डैमेज किया गया और कई बार एक तरीके से फिर से रिकंस्ट्रक्ट किया गया। तो ये वो उन टेम्पल्स में से कंसिडरेशन किया जा सकता है। देखिए, सोमनाथ टेम्पल को माना जाता है कि ये जो 12 ज्योतिर्लिंग है उनमें से पहले ज्योतिर्लिंग में से एक कंसिडर किया जाता है। और सोमनाथ टेम्पल के बारे में माना जाता है कि जो रिसेंट का जो यो, अ, जो, अ, आप बोल सकते हैं कि लेटेस्ट आप इसका जो आर्किटेक्चर देखेंगे ये चालुक्य आर्किटेक्चर के बेसिस पर बना हुआ है। तो टेम्पल आर्किटेक्चर 2021-22 के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने देखा चाहे रामप्पा टेम्पल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर इंक्लूड करना हो, even recently Harappan site Dholavira को भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंदर इंक्लूड किया गया। तो टेम्पल आर्किटेक्चर 2020-21 के अंदर, 21-22 के अंदर सॉरी, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनके अलावा आपको पता होगा सोमनाथ टेम्पल पर कई बार अटैक किए गए, कई बार डैमेज किए गए, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में एक कनेक्ट करके देखा जा रहा है कि ये जो स्टेटमेंट है इनडायरेक्टली अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने जो पावर कैप्चर करी है उसके बारे में कहीं ना कहीं कंसिडरेशन किया जाता है कि जो पावर फोर्सफुली कैप्चर की गई है ये लंबे टाइम तक सर्वाइव नहीं करेगी, इसकी एक लिमिट होने वाली है और ये कभी भी परमानेंट नहीं हो सकता। इस तरह की जो डिस्ट्रक्शन वाली आइडियोलॉजी होती है, जो तबाह कर, तबाही करने वाली, नुकसान पहुंचाने वाली, ये परमानेंट बेसिस नहीं हो सकती और कभी भी ह्यूमैनिटी को आप हमेशा के लिए सप्रेस नहीं कर सकते, मानवता को दबा कर नहीं रख सकते। एक लिमिट होती है हर चीज़ की, उसके बाद आपको पीछे हटना पड़ेगा। और जो डिस्ट्रॉइंग वाली जो आइडेंटिटी है, आइडियोलॉजी है, ये कभी भी परमानेंट जो है वो नहीं रह सकती। सोमनाथ टेम्पल के थ्रू हम लोगों के लिए UPSC के पर्सपेक्टिव से अगर आप बात करेंगे तो टेम्पल आर्किटेक्चर जितने भी भारत के अंदर स्टाइल है, जैसे नागर, द्राविड़, बेसर, इसके अलावा अलग-अलग रीजनल शैलीज भी हो सकती है टेम्पल को आर्किटेक्चर, आर्किटेक्ट करने को लेकर, इसके बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। दूसरा, वेरियस टेम्पल जो बनाए गए हैं, जैसे रामाप्पा टेम्पल है, सोमनाथ टेम्पल है, इनके बारे में भी हमें, क्योंकि ये रिसेंट में न्यूज़ में तो इनके बारे में पर्टिकुलर पता होना चाहिए। आप लोगों के लिए पहला क्वेश्चन है, भारत में इस टाइम वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर टोटल नंबर ऑफ साइट्स कितनी है? यानी ये आपको मेंशन करना है कि भारत के अंदर टोटल नंबर ऑफ साइट जो है 2021 के अंदर अभी तक, यानी 21 अगस्त 2021 तक टोटल नंबर ऑफ साइट्स कितनी है, ये आप मेंशन करेंगे। इसके नीचे ठीक नीचे एक न्यूज़ है और ये स्टोरी टाइप में आप बोल सकते हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट इसमें इंफॉर्मेशन है। यहाँ पर मेंशन किया गया कि जायडस कैडिला की जो वैक्सीन है Z Y C O V D करके, तो इसको पहली ऐसी वैक्सीनेशन कंसिडरेशन किया गया भारत के अंदर जिसमें 12 प्लस यानी 12 साल से ऊपर के जितने भी, यानी 12 साल से ऊपर में बच्चे भी आप नहीं बोल सकते और अडल्ट भी नहीं बोल सकते, तो एक जो एडोलसेंट या किशोरावस्था बोल सकते हैं, 12 साल से ऊपर सभी के लिए परमिशन दे दी गई है इस वैक्सीन के को लेकर। ये माना जाता है कि ये वैक्सीन 66% इसकी एफिकेसी है और 66% एफिकेसी के साथ ये माना जाता है कि जायडस कैडिला की जो ये ग्रुप की जो वैक्सीन है, इस वैक्सीन को डेवलप करने को लेकर जितना बड़े लेवल पर ट्रायल हुआ है इतना बड़े लेवल पर नहीं हुआ अभी तक भी, क्योंकि इसके फेज़ थ्री के ट्रायल्स के अंदर 28,000 वॉलंटियर्स ने पार्टिसिपेशन किया। इनके अलावा इस वैक्सीन में एक विशेष बात है, विशेष बात क्या है कि ये डीएनए बेस्ड वैक्सीन है। इसका मतलब क्या है कि ये पूरी दुनिया में पहली ऐसी वैक्सीन है जो कि डीएनए बेस्ड वैक्सीन होने वाली है कोविड नाइन्टीन को लेकर। इसमें बेनिफिट क्या होगा? पहली बात, किसी निडल की ज़रूरत नहीं है, कोई सुई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको इंजेक्ट करने के लिए। दूसरा, मिनिमम चांस है कि इसके रिएक्शंस हो, यानी इसके रिएक्शन होने की पॉसिबिलिटी या उसके साइड इफ़ेक्ट होने की पॉसिबिलिटी जो है वो कम होगी। 66.6% एफिकेसी का मतलब क्या है कि ये आपको कोविड नाइन्टीन से प्रोटेक्ट करने में इतने परसेंट हेल्पफुल कर सकती है। ओवरऑल 28,000, अ, के जो सैंपल्स है या जिसमें क्लिनिकल ट्रायल के अंदर पार्टिसिपेशन किया गया। इससे पहले अगर आप दिल्ली हाई कोर्ट की एक वर्डिक्ट देखेंगे तो दिल्ली हाई कोर्ट ने एक चीज़ बोली थी कि बच्चों को लेकर जो वैक्सीनेशन है, यानी, अ, 18 साल से नीचे जो वैक्सीनेशन स्टार्ट करेंगे तो उसको लेकर प्रॉपर ट्रायल्स होने चाहिए। तो इससे पहले आपने देखा होगा पार्लियामेंट का जब सेशन हुआ तब क्वेश्चन एंड जो आंसर सेशन होते हैं उसके अंदर ये बताया गया था कि जो बच्चों को लेकर जो वैक्सीन है वो अंडर ट्रायल्स है, उसके ट्रायल्स चल रहे हैं, जब तक प्रॉपर डेटा या डिटेल्स नहीं आएगी तब तक परमिशन नहीं दी जाएगी। तो इमरजेंसी अप्रूवल दिया गया है जायडस कैडिला की वैक्सीन को, जायडस Z Y C O V D करके आप इसको मेंशन कर सकते हैं।
इसके बाद पेज नंबर फाइव साउथ के बारे में जो मेंशन करता है, हालांकि रीजनल पेज है लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इंपॉर्टेंट क्या है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर बात की जा रही है पाम ऑयल के कल्टीवेशन को लेकर, यानी जो भारत सरकार ने रिसेंटली प्लान किया उसको कैसे केरला को या केरला गवर्नमेंट को वहाँ के फार्मर्स को बेनिफिट करेगा, इसके बारे में मेंशन किया गया है। रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने national mission on edible oils oil palm करके एक मिशन जो है वो लॉन्च किया। उसके बारे में बताया कि 11,040 करोड़ का ये मिशन होगा। इसके अंदर टारगेट क्या होते हैं, देखो इस तरह के जो वर्ड यूज़ किए जाते हैं इनको ध्यान रखेंगे। मिशन, इनिशिएटिव, स्कीम, ये जो वर्ड यूज़ किए जाते हैं इनका एक टारगेट होता है कि पर्टिकुलर क्या इसका एक पर्पज़ रहता है। इस तरह की चीज़ों के बारे में आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है कि सरकार चाहती है कि मैक्सिमम कल्टीवेशन और प्रोडक्शन हो, भारत के अंदर हम लोग कल्टीवेशन कर पाएँ, एग्रीकल्चर हो पाम ऑयल्स की, ताकि इंपोर्ट पर, क्योंकि अभी तक आप देखेंगे भारत हैवीली डिपेंड रहता है कि हम लोग इंपोर्ट करते हैं मोस्टली इस तरह के ऑयल्स का, पाम ऑयल हो या क्रूड ऑयल हो, दोनों को हम लोग इंपोर्ट करते हैं और इसकी जो कॉस्ट है बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। इसकी वजह से अब होगा क्या, अगर फार्मर्स के लिए इस तरह की स्कीम्स होगी तो उनको एक तरीके से बेनिफिट होगा, इंक्रीजमेंट मिलेगा और प्लांटेशन होगा तो भारत जो हैवीली डिपेंडेंट है इंपोर्ट पर वो भी रिड्यूस होगा। इस मिशन का टारगेट क्या है कि ऑयल पाम को या पाम ऑयल को कंस्टिट्यूशन करना टॉप ऑयल क्रॉप्स के अंदर और 6.5 लाख हेक्टेयर जो आपको देखने को मिले एडिशनल क्रॉप्स जो वो डेवलप करनी। 2025 से 26 तक फाइनेंशियल ईयर तक 11.20 लाख टन जो है वो प्रोडक्शन करने का टारगेट रखा गया है एडिशनल क्रॉप्स के साथ। इसके अलावा यहाँ पर ये भी मेंशन किया गया है कि वायबिलिटी गैप फंडिंग्स के थ्रू, यानी डायरेक्ट पेमेंट भी होगी, स्टेट का भी शेयर होगा, केंद्र सरकार का भी हिस्सा होगा और ओवरऑल इसका बेनिफिट जो होगा वो जो ऑयल पाम्स या पाम ऑयल्स के जो कल्टीवेशन उसको लेकर होने वाला है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारत जो हैवीली डिपेंड, डिपेंड करता है इस सेक्टर में इंपोर्ट को लेकर, जैसे मलेशिया के कॉन्टेक्स्ट में हमने देखा होगा मलेशिया और भारत के बीच में पाम ऑयल को लेकर एक इशू हुआ था, क्योंकि मलेशिया, टर्की और पाकिस्तान ये वो कंट्री है जिनके साथ भारत के रिलेशन स्विंग करते रहते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि मलेशिया और टर्की के साथ बहुत हद तक ख़राब रिलेशन है, लेकिन as compare to Pakistan, Malaysia इन तीनों में हमारे ठीक ठाक रिलेशन है, लेकिन कई बार मलेशिया जम्मू एंड कश्मीर वाले इशू को लेकर भारत के अगेंस्ट स्टेटमेंट देता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में कई बार भारत और मलेशिया के रिलेशन भी इम्पैक्ट होते हैं। तो इन इंपोर्ट अगर की डिपेंडेंसी कम होगी, दो चीज़ें होती, मान लेते हैं कि भारत और भारत के कोविड नाइन्टीन के बाद एक तरीके से ट्रेड कम होगा। ट्रेड इसलिए क्योंकि एक्टिविटीज़ की वजह से एक तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिकवरी करने में समय लग रहा है, दूसरा जो फॉरेन ट्रेड होता है वो मोस्टली होता है फॉरेन करेंसी के अंदर, जैसे डॉलर के अंदर। तो अगर डॉलर के अंदर हम लोग जो है ज़्यादातर इंपोर्ट करेंगे तो हमें ह्यूज करेंसी पे करनी पड़ेगी। और दूसरा, अगर हम किसी कंट्री पर डिपेंडेबल रहते हैं पाम ऑयल को लेकर, तो इसका एक स्ट्रेटजिकली और जियोपॉलिटिकली भी एक असर आपको देखने को मिलता है। और उसमें इसके बाद आपने देखा होगा भारत लगातार एक वर्ड यूज़ कर रहा है, आत्मनिर्भर, सेल्फ रिलायंस। तो इसमें पाम ऑयल को लेकर भी सेल्फ रिलायंस को हासिल करने के बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लानिंग कर रही है, तो ये मिशन उसी को इनिशिएट करता है। इसके बाद पेज नंबर छः एडिटोरियल पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। एडिटोरियल पार्ट में दो मेन एडिटोरियल मैं कंसिडर करूंगा और थर्ड एडिटोरियल एक एडिशनल एडिटोरियल की तरह आप लोग इसको देख सकते हैं। पहला रीबूट टू रीसेट करके एक आर्टिकल दिया गया। ये आर्टिकल यूनाइटेड स्टेट और इंडिया के बीच में बिजनेस टाइज या इकोनॉमिक्स टाइज को लेकर है। सेकंड, इसके जस्ट नीचे फेथ एंड मैरिज, यानी एक किसी भी धर्म के अंदर आस्था और शादी या मैरिज के बारे में मेंशन किया गया है। और ये एंटी कन्वर्जन लॉज या धर्म परिवर्तन करने संबंधित जो लॉज हैं उनको लेकर के बारे में बात करती है। और थर्ड एडिटोरियल जो है the fall of Kabul the future of regional geopolitics करके एक आर्टिकल है, यानी अभी काबुल का एक तरीके से सरकार वहाँ पर गिरना, तालिबान के द्वारा पावर कैप्चर करना और आने वाले समय में रीजनल जियोपॉलिटिक्स का क्या भविष्य होने वाला है, इसके बारे में बातचीत करता है। तो स्टार्ट करेंगे रीबूट टू रीसेट। ये वाला जो आर्टिकल है काबुल वाला या तालिबान वाला, इसके बारे में जो नई अपडेशन है उसके बारे में बात करेंगे। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में नहीं जाएंगे, सबने इस चीज़ को पढ़ा है कि तालिबान ने वहाँ पर पावर कैप्चर करी। इसमें जो रिसेंट में नई चीज़ें होंगी वो हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करेंगे रीबूट टू रीसेट करके आर्टिकल है। लेफ्ट हैंड साइड जो पहला एडिटोरियल है ये है इंडिया और यूएस के ट्रेड डील को लेकर। रिसेंटली हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर साहब हैं पीयूष गोयल, उन्होंने कहा कि यूनाइटेड स्टेट में जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो यानी सॉरी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन या वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन ने भारत के साथ free trade agreement, bilateral free trade agreement की अगर हम बात करते हैं तो इसको नेगोशिएशन करने को लेकर या यूएसए नहीं चाहता कि भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया जाए। अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब बेसिकली क्या होता है, ए ट्रेड एग्रीमेंट होता है, ये पैक्ट की तरह होता है दो और दो से ज़्यादा कंट्रीज़ के बीच में। इसमें बेसिकली जो बैरियर्स होते हैं, बैरियर्स इन द सेंस की टैरिफ के रूप में हो सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो बाधाएं होती है, प्रॉब्लम्स आती है, उनको क्लियर किया जाता है, उनको रिड्यूस किया जाता है, उनको कम किया जाता है। और ये फ्री ट्रेड पॉलिसी के अंदर कंसिडरेशन किया जाता है, चाहे गुड्स हो चाहे सर्विसेज हो। और इसमें या तो टैरिफ नए के बराबर होते हैं या तो नहीं लगते या नए के बराबर होते हैं। उसमें कोटा, सब्सिडी, प्रोबिशन, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मेंशन करते हैं। इसके जस्ट अपोजिट होता है प्रोटेक्शनिज्म कि भाई हम इतने टैरिफ लगा देंगे कि आपकी, आपका जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है वो मुश्किल हो जाएगा हमारी कंट्री के अंदर। तो प्रोटेक्शनिज्म एक अलग हुआ, उसके ठीक अपोजिट होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स, राइट। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो इन्होंने मना किया कि भाई हम भारत के साथ इंटरेस्टेड नहीं है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने में। तो इसी को लेकर कि भारत और अमेरिका के जो रिलेशन है उनको रीसेट करने की ज़रूरत है। रीज़न इज़ दैट क्योंकि भारत वो कंट्री है, अमेरिका वो कंट्री है भारत के कॉन्टेक्स्ट में इंडिया की लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। दूसरा अगर आप देखेंगे इसका इस सिग्निफिकेंट इसलिए क्योंकि भारत को बेनिफिट है, हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं। अमेरिका वो कंट्री है जहाँ पर हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, इंपोर्ट कम करते हैं, ट्रेड सरप्लस का हमें बेनिफिट है। तो इसका मतलब ये है कि अगर यहाँ पर हमें ओवरऑल बेनिफिट होता है इस चीज़ का, लेकिन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ये करना नहीं चाहते, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा और क्या रीजन्स है कि हमें रीसेट करने की ज़रूरत है। तो मिनिस्टर साहब ने बोला कि हम लोग आने वाले टाइम में tariff barriers, mutual recognition pact या अडप्टिंग कॉमन क्वालिटी, इस तरह की चीज़ों को और ज़्यादा बूस्टअप करेंगे ताकि भारत का जो एक्सपोर्ट है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हो, पॉसिबिलिटीज़ को इंक्रीज़ किया जाए। यूएस एनवॉय जब भारत के अंदर आए थे या भारत के जो मिनिस्टर साहब इनसे मिले थे, तब बोला था कि 500 बिलियन डॉलर का ट्रेड विजन के साथ हम लोग काम करना चाहते हैं, लेकिन क्या ये 500 बिलियन डॉलर का बायलैटरल ट्रेड इसको एक्सेस किया जा सकता है, हासिल किया जा सकता है, ये सवाल है। इससे पहले जब प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भारत के कॉन्टेक्स्ट में generalise system of preference GSP का एक कंसेप्ट था। जीएसपी का मतलब क्या है कि कुछ आइटम्स को, कुछ चीज़ों को टैरिफ से छूट मिलती थी, 2019 में उससे विड्रॉ कर लिया था। भारत फिर चाहता है कि भारत को जीएसपी का दर्जा दिया जाए, जीएसपी का स्टेटस दिया जाए, लेकिन अभी भी वो स्टेटस भारत को नहीं मिला है। तो आने वाले टाइम में जब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात होगी तो क्या भारत इसके अंदर फिर से री एंटर करेगा? एक सवाल ये भी उठता है कि क्या आत्मनिर्भर भारत कैंपेन जो है उसका असर इस पर हो रहा है? कई कंट्री कंसिडर कर रहे हैं कि आत्मनिर्भर भारत जो है ये कैंपेन बिल्कुल क्लोज मार्केट की तरह है, प्रोडक्शनिज्म की तरह है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है जस्ट अपोजिट है प्रोटेक्शनिज्म या संरक्षणवादी नीतियों के खिलाफ, ठीक है। तो आप देखेंगे अगर इसको कंसिडर किया गया कि आत्मनिर्भर भारत का मतलब है कि भारत इंपोर्ट नहीं करेगा और एक्सपोर्ट्स को कहीं ना कहीं प्रायोरिटी देगा, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी कई कंट्री ये मानती है कि सेल्फ रिलायंस का जो कंसेप्ट है ये इंटीग्रेट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप आइसोलेशन के अंदर नहीं रह सकते। ये ग्लोबलाइजेशन के फेज़ के अंदर कोई भी कंट्री सेल्फ रिलायंट हो ही नहीं सकती पूरी तरीके से, कुछ ना कुछ चीज़ों पर डिपेंडेबल रहेगी और इसीलिए इस कंसेप्ट को भी कई कंट्री अलग तरीके से देखते हैं। इसके अलावा भारत ने रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप से अपने आप को विड्रॉ कर लिया था। रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप का मतलब क्या है, टोटल 16 कंट्रीज़ का एक ग्रुप था।
जिसमें भारत विड्रॉ हो गया तो पंद्रह रह गई हैं। दस आसियान कंट्री आती हैं और इसके अलावा पाँच जो कंट्री होंगी उसमें New Zealand, Australia, South Korea, Japan और चाइना, ठीक है। इसके अलावा ईस्ट चाइना से भी, ईस्ट आसियान भी एक समिट आती है, ईस्ट एशिया समिट आप बोल सकते हैं, ईस्ट आसियान समिट भी बोल सकते हैं। तो इसमें आसियान प्लस एट कंट्रीज होती है। पांच कंट्री जो अभी बताई आपको, New Zealand, Australia, Japan, South Korea, उसको रिपब्लिक ऑफ कोरिया बोलते हैं, चाइना, इसके अलावा उसमें इंडिया भी है और यूएसए और रशिया, ये टोटल एट कंट्रीज हो जाएंगी, एटीन कंट्रीज हो जाएंगी। इसके अलावा ईस्ट एशिया समिट के अंदर, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखना, कई बार मेंबर्स को लेकर सवाल जो है वो पूछे जा सकते हैं। आने वाले टाइम में यूरोपियन यूनियन, यूके के साथ क्या हमारे रिलेशन हो सकते हैं, और आ, क्योंकि चाइना एक अल्टरनेट प्रोवाइड कर रहा है, एक मेजर कंट्री की तरह उभर कर आ रहा है पोस्ट कोविड नाइन्टीन के बाद, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी भारत के रिलेशन कैसे होंगे, इन सब चीज़ों को लेकर कंसिडरेशन करने की ज़रूरत है, क्योंकि कई ऐसे राइवल्स भी हैं, जैसे वियतनाम जो है वो ऑलरेडी इन कंट्रीज़ के साथ एग्रीमेंट्स कर रहा है, जैसे चाइना के साथ और you European union, UK, in countries के साथ। तो भारत को भी अपने इन एक तरीके से पॉलिसीज़ को री एनालिसिस करना पड़ेगा और भारत और अमेरिका के रिलेशन को भी रिकंसिडरेशन के तहत जो है आगे बढ़ाना पड़ेगा। इसके बाद सेकेंड आर्टिकल है, सेकेंड आर्टिकल है फेथ एंड मैरिज, यानी किसी की धर्म में आस्था और विवाह या शादी या मैरिज बोल सकते हैं। तो इस कंसिडरेशन में बोला गया, ये गुजरात के बारे में पर्टिकुलर केस स्टडी है। गुजरात के अंदर एक लॉ बनाया गया, एंटी कन्वर्जन लॉ। ऐसा नहीं कि केवल गुजरात के अंदर बना, कई जगह पर एंटी कन्वर्जन या धर्म बदलने को लेकर उसके अगेंस्ट, यानी कोई अगर फोर्सफुली या कन्वर्जन करवाता है तो उसमें आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, राइट। तो इस तरह के डिबियस एक वर्ड यूज़ किया गया। डिबियस का मतलब क्या होता है कि अस्पष्ट, क्लैरिटी नहीं है इस तरह की लेजिस्लेशन के अंदर। ये कहीं ना कहीं क्या करते हैं, इंटरफेथ मैरिज, मान लेते हैं किसी व्यक्ति ने दूसरे धर्म के अंदर शादी करी तो ये क्रिमिनलाइज उसको कंसिडर करता है, लेकिन दूसरे धर्म के अंदर शादी करना क्रिमिनलाइज नहीं है। अब यहाँ पर इसी में कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन है कि जो वर्ड्स यूज़ किए गए हैं ये हर शादी को, हर इंटरफेथ मैरिज को क्रिमिनलाइज की तरह या उस दृष्टिकोण से देखती है। तो इसमें कई सारी चीज़ें बताएगी। एंटी कन्वर्जन लॉ जो है इनको कंसिडर किया जाता है कि ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन की तरह बनाए गए कि हमने ये जो लॉ बनाए हैं ये बनाए हैं धर्म की सुरक्षा करने के लिए, धर्म की स्वतंत्रता के लिए। इसके अलावा इनमें ये मेंशन किया गया कि अगर कोई व्यक्ति मान लेते शादी कर लेता है, उसके बाद फ्रॉड से, फोर्स से, अलर्मेंट से, यानी धोखे से, दबाव से, या अलर्मेंट का मतलब होता है किसी लोभ के थ्रू, या ना प्रलोभन देना, कोई बेनिफिट देने की ऐसे पेशकश करना, उसके बाद कोई अपना शादी के बाद एक तरीके से रिलीजन चेंज करवाने की कोशिश करता है तो उसको कंसिडर किया जाता है कि ये कहीं ना कहीं एक तरीके से इलीगल फॉर्म ऑफ कन्वर्जन है। भारत के संविधान में भी आप फोर्सफुली कन्वर्जन नहीं करवा सकते। अगर कोई व्यक्ति इच्छुक है कि मुझे अपना रिलीजन चेंज करना है तो वो कर सकता है, बट आप फोर्सफुली किसी को ये नहीं बोल सकते कि आपको रिलीजन चेंज करना है। ये कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट्स का भी वॉयलेशन है। लेकिन गुजरात के अंदर जो लॉ बना है, गुजरात हाई कोर्ट ने इसमें कुछ क्लेरिफिकेशन के बारे में पूछा कि भाई आप पहली बात ये बताइए कि आपने जो लॉ बनाया उसमें आप ये खुद लिखते हैं पहली बात कि अगर कोई व्यक्ति फ्रॉड से, फोर्स से, अलर्टमेंट से एक तरीके से शादी नहीं कर या रिलीजन चेंज नहीं करता तो उस कॉन्टेक्स्ट में आपके रूल्स अप्लाई नहीं हो जाते। तो आप इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में एक अलग तरीके से, यानी क्लैरिफिकेशन नहीं है, एक वर्ड्स के साथ जो गेम खेला गया कि आप इसमें क्लैरिफिकेशन नहीं दे पा रहे हैं। दूसरा, अगर आप देखेंगे इस तरह की जो मैरिजेज होती एंटी कन्वर्जन को लेकर, यानी एक धर्म से दूसरे धर्म में शादी के बाद जो चेंज होने को लेकर, यानी पोस्ट मैरिज खासकर रिलीजन में कन्वर्जन को लेकर, ये एक ऐसा मामला बहुत ही सेंसिटिव कंसिडरेशन किया जाता है, क्योंकि दो पक्ष होंगे। एक पक्ष होता है सेकुलर माइंडसेट की नहीं हम लोग सपोर्ट करते हैं कि आप इंडिविजुअल चॉइस है। दूसरा एक पक्ष आता है कि एंड जो रिलीजन को बहुत ही सेंसिटिव तरीके से देखता है कि भाई रिलीजन में इस तरीके से चेंज करना, कन्वर्जन करना, ये बिल्कुल क्रिमिनलाइज होना चाहिए। तो एक अलग-अलग आइडियोलॉजी है, लोग, लोगों का अपना अपना एक तरीका सोचने को लेकर। सुप्रीम कोर्ट इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में क्या बोलता है उसके बारे में बात करेंगे। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के बारे में बात करें या कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से देखें तो आर्टिकल 21 के बारे में सुप्रीम कोर्ट की एक हिस्टोरिकल जजमेंट है। इस जजमेंट के अंदर ही बोला गया था, जो वर्डिक्ट आई थी यहाँ पर आप देखेंगे सफीन जहान और अशोकन के कॉन्टेक्स्ट में, इस वर्डिक्ट के अंदर बोला गया था कि अपनी मर्जी से शादी करना, right to marry a person of one choice, ये आर्टिकल 21 का इंटीग्रल पार्ट है। इसके बारे में UPSC प्रीलिम्स में एक सवाल भी हुआ था कि बताइए किस आर्टिकल के अंदर right to marry a person of one choice, exact ये वर्ड लिखा गया है, वहाँ पर भी सेम वर्ड लिखा गया है, तो ये मेंशन किया गया किस आर्टिकल के अंदर है, तो आर्टिकल 21 के अंदर है। तो इस तरह के जो लॉज हैं इसके अंदर क्लेरिफिकेशन ना होना कई बार प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में गुजरात हाई कोर्ट ने कुछ क्वेश्चंस इनसे पूछे और एक केस था उस कॉन्टेक्स्ट में उनको जो इंटर मैरिज को लेकर था, तो उसमें ये सवाल पूछा गया, इंटरफेथ मैरिज बोल सकते हैं, इंटर मैरिज नहीं इंटरफेथ मैरिज। इसके अलावा नीचे जो आर्टिकल है उत्तर प्रदेश में पॉलिटिक्स के बारे में आर्टिकल, तो इसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे, कौन जीतेगा कौन हारेगा, let the people decide who will win who will lost.
इसके बाद ये जो आर्टिकल है, मैंने पहले ही बताया था कि ये आर्टिकल तालिबान ने जो अफ़गानिस्तान को कैप्चर किया है और रीजनल जियोपॉलिटिक्स पर क्या असर होगा, इसके बारे में ब्रीफ में एनालिसिस करेंगे क्योंकि कंटिन्यू ये टॉपिक पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक कोविड सॉरी तालिबान के पावर कैप्चर करने के बाद वहाँ पर एक वैक्यूम हुआ। वैक्यूम इन द सेंस कि खाली स्थान सा नज़र आएगा आपको। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे इसका बेनिफिट सबसे ज़्यादा किसको, चाइना को। क्यों? चाइना पहली वो कंट्री है जो उन्होंने बोला कि हम इनको, इनके साथ काम करना चाहते हैं। रशिया भी है, पाकिस्तान को भी इसका बेनिफिट है। भारत के पास चॉइसेस बहुत ही लिमिटेड होने वाली है। 1979 में जब सोवियत जो यूएसएसआर था या रशिया था उसने इंटरवेंशन किया था और 2001 में अमेरिका ने इंटरवेंशन किया था, उन सब के बावजूद भी फिर से 2021 में तालिबान ने काबुल पर कैप्चर कर लिया और उसके बाद एक वैक्यूम हुआ, एक खालिस्तान हुआ। इसका बेनिफिट किसको हो सकता है? एक नेक्सस बोला जाता है या एक्सिस बोला जा सकता है, गठबंधन चाइना, पाकिस्तान, रशिया और तालिबान, ये आपस में कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं और एक अपॉर्चुनिस्टिक बोल सकते हैं कि भाई इनको बेनिफिट मिलेगा। चाइना के अपने इंटेंशन है, चाइना क्यों करना चाहता है, ये ग्रुप इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकता है, इसके पीछे रीज़न ये है। इन चारों को अगर आप देखेंगे, चाइना, पाकिस्तान, रशिया और तालिबान, इन चारों के यूएसए के साथ रिलेशनशिप बहुत अच्छे नहीं है, तो ये एंटी यूएसए की तरह भी कंसिडरेशन किया जा सकता है। दूसरा, चाइना के अगर आप कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो चाइना पर्टिकुलर यहाँ पर अपने आप को एक्सपेंड करना चाहता है, बढ़ाना चाहता है और इसके अलावा ईरान भी एक पार्टनर हो सकता है। ईरान भले ही तालिबान का विरोध करता हो, लेकिन ईरान के पास अगर दो ऑप्शन होंगे कि आप तालिबान के साथ रिलेशन एस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं या यूएसए के साथ, तो शायद तालिबान के साथ वो पहली प्रायोरिटी के अंदर रखेगा। और ईरान को क्योंकि अल्टरनेट्स की भी ज़रूरत है इकोनॉमिक सेंक्शन के बाद, चाइना, रशिया, पाकिस्तान, इस तरह के जो एक ग्रुप बनेगा उसका इम्पैक्ट यहाँ पर ईरान भी इसको फॉलो कर सकता है। डेफिनेटली इसका एडवांटेज चाइना को होने वाला है, लेकिन कुछ कंसर्न भी, एक्सट्रीमिज्म भी बढ़ेगा। एक्सट्रीमिज्म इन द सेंस, ये जो सबसे बड़ा कंसर्न है भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी कि तालिबान के वहाँ पर पावर कैप्चर होने से वहाँ पर जो सबसे बड़ा नुकसान है कि वहाँ पर जो ऐसे टेररिस्ट ग्रुप हैं जैसे पाकिस्तान के अंदर एक्टिव है, वो और ज़्यादा इंक्रीज होते होंगे और उसका इम्पैक्ट भारत की सुरक्षा पर भी, भारत की सिक्योरिटी पर भी वो चैलेंज करने की कोशिश करेंगे या टेरर एक्टिविटीज़ जो है वो एक्टिविटी करने की कोशिश करेंगे, भारत पर अटैक करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से भारत के लिए चैलेंजिंग होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भारत कोशिश करता है कि टेररिज्म के अगेंस्ट पूरी दुनिया एकमत हो जाए, लेकिन मुश्किल होगा क्योंकि यहाँ पर चाइना और रशिया अगर तालिबान के साथ ओपनली रिलेशनशिप बनाएंगे या उनके साथ एक तरीके से फ्रेंडली रिलेशनशिप एस्टेब्लिशमेंट करेंगे। उस कॉन्टेक्स्ट में वो क्योंकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं तो वोट करेंगे अगेंस्ट, और एक भी मेंबर अगर परमानेंट वाला वोट कर देता है किसी भी प्रपोजल के तो वो वहीं पर कैंसिल हो जाता है। तो ये कहीं ना कहीं इसके इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम में। तो रीजनल पॉलिटिक्स कई एंगल्स में घूमेगी और आ, कुछ सजेशन भी, क्या भारत को पाकिस्तान के साथ टाइज़ को, रिलेशनशिप को फिर से एस्टेब्लिशमेंट करना चाहिए। भारत और पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं कह सकते, क्योंकि बातचीत ही नहीं होती अच्छे तो तब होंगे जब हम कोई ऐसा डिस्कशन करेंगे। उसके पीछे भी कई वजह है। टेररिज्म एक बड़ा इशू है। इसके अलावा अगर आप देखा होगा जब भी भारत और पाकिस्तान की बातचीत होती है, जैसे कोविड नाइन्टीन पर जब सार्क की एक मीटिंग हो रही थी, तो अगर कोई टॉपिक है वैक्सीनेशन तो उस दौरान भी जम्मू एंड कश्मीर को इशू उसके अंदर लेकर आते हैं। तो ये बड़ा सवाल है कि आप जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर जम्मू एंड कश्मीर पाकिस्तान की तरफ से रेज किया जाता है इशू। इनके अलावा जो टेररिज्म को सपोर्ट करना हो, क्योंकि टेररिज्म को सपोर्ट करने के मामले में ग्रे लिस्ट के अंदर है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अंदर, ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से भारत और पाकिस्तान के रिलेशन इतने अच्छे नहीं हैं। क्या उसको री एंगेज करने की ज़रूरत है और क्या फिर से एक तरीके से भारत और पाकिस्तान के टाइज या रिलेशनशिप को और ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हैं, ये कुछ सवाल हो सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर यहाँ पर एट है। पेज नंबर एट पे एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। Arrest is not always a always a must, यानी पहली बात कि हर बार मान लेते किसी के अगेंस्ट कोई एक्यूजेशन है, कोई उसके अगेंस्ट कोई बोल सकते हैं केस किया गया या उसके अगेंस्ट कोई उसमें आरोप लगाया गया, तो ज़रूरी नहीं कि आप हर केस में अरेस्ट करेंगे। दूसरा, यहाँ पर ये बोला गया कि अगर किसी कानून के अंदर ये लिखा गया है कि भाई आप जो है आ, किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं होगा कि आप इनडिस्क्रिमिनेटली यानी उसके साथ ऐसे भेदभावपूर्ण तरीके से या उसकी पर्सनल लिबर्टी को कहीं ना कहीं क्रश करने की कोशिश करेंगे, उसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मेंशन किया गया the occasion to arrest an accused during investigation, कि अगर किसी के अगेंस्ट कुछ एक्यूजिशन है, कुछ आरोप है, तो इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसको अरेस्ट करने के बारे में अगर मेंशन किया गया किसी लॉज के अंदर, ले, लेकिन इसके अंदर ये पॉसिबिलिटीज़ रहती है कि आप उस विटनेस को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और ये उसकी पर्सनल लिबर्टी को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकता है, ये चीज़ें मेंशन करेगी। यानी इस तरह की जो लॉज हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं, डेफिनेटली किसी भी व्यक्ति की पर्सनल लिबर्टी को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये कुछ इसमें छोटी छोटी क्लैरिफिकेशन दी गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा।
इसके बाद पेज नंबर टेन पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। पेज नंबर टेन पे बिल्कुल नीचे यहाँ पर आप जाएंगे तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने लिस्ट किया है जियो टेररिज्म को, और ये नॉर्थ ईस्टर्न की साइट्स होंगी जहाँ पर टूरिज्म को बूस्टअप करने को लेकर जो है वो काम किया जाएगा जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर त्रिपुरा की उनाकोटी डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताया गया, रॉक कट स्कल्पचर जो होती है और टेम्पल्स, इनके बारे में कैसे टूरिज्म को बूस्ट कर सकती है। ये वाला जो टॉपिक है rock cut sculpture and temples, ये बहुत इंपॉर्टेंट है खासकर एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में। अगर आप, आपका ऑप्शनल हिस्ट्री ऑप्शनल है तो डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रॉक कट आर्किटेक्चर जिसको बोलते हैं, ये आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। इवन भले ही आप इसमें ऑप्शनल के बारे में ना हो, लेकिन क्योंकि जिस हिसाब से प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ रहे हैं हिस्ट्री के, चाहे वो एंशिएंट हिस्ट्री के हो, मेडाइवल के हो या मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के हो, यहाँ पर क्वेश्चन का जो लेवल है थोड़ा सा डिफिकल्ट करने की कोशिश किया जा रहा है। तो ये ज़रूर पढ़ते रहना कि रॉक कट आर्किटेक्चर क्या है, ये टेम्पल्स कौन-कौन से हैं। मैंने पहले ही बताया कि टेम्पल आर्किटेक्चर 2020, 21, 22 में बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक होने वाला है। इसी तरीके से सिक्किम से लेकर असम और असम से लेकर मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, जहाँ पर भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर इस तरह के आर्किटेक्चर हैं उनको जियो टूरिज्म का टैग दिया जाएगा और उनको कहीं ना कहीं 32 इस तरह के अप्रूवल दिए गए, उनको कैसे टूरिज्म को और ज़्यादा बूस्टअप किया जा सकता है, इसके बारे में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के साथ मिलकर काम किया जाएगा। इसके बाद पेज नंबर तेरह, पेज नंबर तेरह पे अगर आप देखेंगे World Affairs में, तो World Affairs में वही चीज़ें सेम रिपीट मोड पे है कि तालिबान, तालिबान और अफ़गानिस्तान ये कंटिन्यू है। इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, तालिबान वहाँ पर कैप्चर हुआ, इसके बारे में बड़े-बड़े इंटरव्यू छापे जा रहे हैं, तो कौन सही कौन गलत, ये सारी चीज़ें थोड़ी सी बोल सकते हैं कि ज़्यादा डिबेट में है या ज़्यादा डिस्कस की जा रही है, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिटेशन होगी। तो हमें इसके बाद आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास ऑप्शन कुछ है नहीं, क्योंकि एक चीज़ को आप पंद्रह बार पढ़ोगे सेम चीज़ को कि इसमें डोनाल्ड ट्रंप रिस्पॉन्सिबल है, जो, जो बाइडन रिस्पॉन्सिबल है, कौन रिस्पॉन्सिबल है। तो फ़िलहाल ज़रूरी क्या है कि तालिबान के अंदर जो लोगों का एजुकेशन का एक, एक तरीके से इनिशिएटिव चल रहा है उसको कंप्लीट किया जाए और जो कंसर्न है उसको भी सोल्व किया जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसी के बारे में मेंशन किया जाता है। इसके अलावा नाटो चाहता है कि तालिबान इमीडिएट बेसिस पर एवैक्यूएशन या लोगों को वहाँ से निकलने दें। तो अलग-अलग इसमें कंसर्न है, अलग-अलग चीज़ें हैं। फाइनली यहाँ पर देखिए चाइना ने एक थ्री चाइल्ड पॉलिसी को लो के अंदर कंसिडरेशन किया है। चाइना की टू चाइल्ड पॉलिसी थी, उसको बाद में थ्री चाइल्ड पॉलिसी को इनिशिएट किया गया। इसका रीज़न ये था कि अगर आप टू चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करेंगे तो ठीक है, पॉपुलेशन ग्रोथ एक लेवल के बाद लिमिटेड हो जाएगी, लेकिन उसका इम्पैक्ट जो है आने वाले टाइम में, क्योंकि जो जनरेशन है, जो यंगर जनरेशन का नंबर है वो कम हो जाएगा और ओल्डर जनरेशन का नंबर जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ये कुछ यहाँ पर डेमोग्राफिक आप स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करेंगे तो उसके बारे में डिसीजन लिया गया कि शायद चाइनीज़ पॉपुलेशन जो है वो ओल्ड एज की तरफ जो है वो ज़्यादा जा रही है एज़ कंपेयर टू यंग। इसके अलावा लास्ट जो है बिजनेस पेज है, बिजनेस पेज में भी कोई खास इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं, छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई, वहाँ पर एक मेंबर है वर्मा करके, तो उन्होंने कुछ सजेशन दिए कि पॉलिसी स्टैंड्स को, को रिस्क पर रखना ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक है। जैसे ज़रूरी नहीं कि कोविड नाइन्टीन आज है कल नहीं होगा, कोविड नाइन्टीन तीन से पाँच साल तक लंबे टाइम पीरियड तक रह सकता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी क्या है कि हमें जो डिफ़िकल्ट लेवल पर इस तरीके से पॉलिसीज़ को रखना ये चैलेंजिंग है। जैसे रेपो रेट के मामले में हमें डिसीजन लेना पड़ेगा कि चेंज करना पड़ेगा, और इसके बारे में एक आर्टिकल भी छपा था कि RBI को डिसीजन लेना पड़ेगा कि एक जो पॉलिसी फॉलो करता है जनरली RBI, वो पॉलिसी क्या है। RBI पॉलिसी फॉलो करता है कि एक तरफ हमें जो रेट्स है जिसमें repo rate, reverse repo rate, इनको चेंज नहीं करना है, और दूसरी तरफ इन्फ्लेशन भी एक तरीके से इंक्रीज हो रहा है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बैलेंस बनाने की जो कोशिश है उसका इतना पॉजिटिव असर नहीं हो रहा। तो इनका एक अपना एक ओपिनियन था, राइट। इसके अलावा यहाँ पर राइट हैंड साइड एक इन्फॉर्मेशन है, इंश्योरेंस सेक्टर जो 2021 में न्यूज़ में रहा था, मानसून सेशन के अंदर भी एक बिल लाया गया था कि कुछ इंश्योरेंस कंपनीज को प्राइवेटाइजेशन या निजीकरण के बारे में सरकार फैसला ले सकती है, या उसके बारे में अगर आप देखेंगे RBI और insurance regulatory development authority of India ये चाहते हैं कि एक बैंक लेड इंश्योरेंस होना चाहिए, और इसमें ये मेंशन किया गया कि जो 74% की लिमिट है ये इंश्योर करेगी। पहले क्या था कि इन सेक्टर में इंश्योरेंस के अंदर 49% की एफडीआई होती थी, यानी आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 49% तक हो सकता था, लेकिन अब उस इंक्रीज उस नंबर को 74% तक इंक्रीज कर दिया गया। देखिए एफडीआई में आपको कई परसेंटेज देखने को मिलेंगे, 24%, 49 या 74 या 100%, ऑटोमेटिक रूट से हो सकता है या अप्रूवल रूट से हो सकता है। तो एफडीआई को भी आपको कई सारी कैटेगरीज के अंदर अंडरस्टैंड करना है, राइट। इसके अलावा ये इससे पहले आप देखें 1938 का जो इंश्योरेंस एक्ट है उसके अंदर अमेंडमेंट किया गया था 2015 में, तब 49% इंक्रीज हुआ था, और इसका बेनिफिट क्या हुआ था कि 26,000 करोड़, 26,000 करोड़ रुपये जो है वो इनफ्लो हुए थे कैपिटल इनफ्लो की तरह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। तो ये कुछ चीज़ें हैं आज के The Hindu Newspaper से, और थैंक यू ऑल, जय हिंद।